Hello, good morning dear parents and students, मैं मोहित चौधरी स्वागत करता हूं Ghaziabad Defence Academy के यूट्यूब चैनल पर। देखिए बच्चों, मैं आज sainik school के RESERVATION IN CATEGORY WISE जो वैकेंसी होती हैं, स्टेट, होम स्टेट और अदर स्टेट, इसके बारे में आज मैं डिस्क्राइब करूंगा आप लोगों को कि ये जो RESERVATION होता है ये कितने परसेंट एससी का, एसटी का, ओबीसी, जनरल, डिफेंस पर्सन, इसका RESERVATION किस आधार पर किया जाता है। तो आप वीडियो के साथ बने रहिए, <clears throat> बहुत ही इफेक्टिव वीडियो होने वाली है ये हमारी। तो इसके बाद मैं आप लोगों को जो अभी लोग sainik school 2024 का फॉर्म भरने वाले हैं उनके सीट सिलेक्शन के बारे में भी मैं अपने यहाँ यूट्यूब चैनल पर पूरे एक डिस्क्राइब वीडियो बनाऊंगा, जिसमें आपको इजी रहेगा कि कहाँ पे कितनी सीट्स की वैकेंसी है और आपके स्टेट की, आपके कैटेगरी की वहाँ पे सीट है या नहीं। कई बार होता क्या है कि पेरेंट्स बिना सोचे समझे फॉर्म लगा देते हैं और बाद में पता चलता है कि वहाँ पे तो हमारे <clears throat> कैटेगरी की सीट्स ही नहीं है। तो आप लोगों को उस वीडियो को देखने से पहले सीट्स के RESERVATION को जानना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। sainik school के प्रोस्पेक्टस में ही ये चीज़ें दी हुई हैं जो मैं आपके लिए लेके आया हूँ। यहाँ पे RESERVATION IN CATEGORY and vacancy sainik school के बारे में बताऊंगा मैं आप लोगों को कि sainik school का जो सिलेक्शन है सीट्स का वो किस आधार पर किया जाएगा, स्टेट और अदर स्टेट के लिए, होम स्टेट और अदर स्टेट के लिए। सपोज दैट कि किसी स्कूल में 100 सीटें हैं, 100 वैकेंसी हैं, तो ये तो हम कई बार अपने वीडियो में बता चुके हैं कि जो RESERVATION होता है, एक मिनट रुक गई वीडियो। तो देखिए टोटल सीट लेट हमने किया कि 100 सीट है हमारे पास में, जिसमें से होम स्टेट की जो सीटें रिजर्व होंगी सभी कैटेगरी की, चाहे वो एसटी है, एससी है, ओबीसी है, जनरल है, डिफेंस पर्सन है, 67% सीट रिजर्व रहती हैं होम स्टेट के लिए और अदर स्टेट के लिए 33। तो 100 सीट का 67%, 67 सीट्स तो निकल के आ गई होम स्टेट के लिए, ठीक है, और बाकी की कितनी 33 सीट्स बची, ये अदर स्टेट के लिए कैरी हो गई, जिसको हम लोगों ने लिस्ट ए और लिस्ट बी दो पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है। ये लिस्ट ए में हम यहाँ पे होम स्टेट की बात करेंगे और लिस्ट बी में अदर स्टेट की बात करेंगे। तो टोटल फाइव टाइप्स की कैटेगरी हमने बनाई हुई है यहाँ पे। देखिए सबसे पहले आता है एससी। एससी में है क्या कि टोटल सीट्स हैं अब हमारे पास 67 जो होम स्टेट को दी गई हैं, जिनमें से 15% RESERVATION होता है एससी कोटे का। तो 15% अगर इसका निकालें 67 का, तो अप्रोक्सीमेट जो सीटें आएंगी वो निकल के 10 सीटें आएंगी। तो 10 सीट रिजर्व हो गई होम स्टेट में एससी के बच्चों के लिए, ठीक है। इसमें गर्ल्स भी हैं और बॉयज़ भी हैं। <clears throat> बात करें अब एसटी की, तो साढ़े सात परसेंट RESERVATION होता है एसटी का। टोटल सीट्स हैं 67, जिसका साढ़े सात परसेंट अप्रॉक्सीमेटली सीटें निकल के आती हैं 5। तो 5 सीटें एसटी बच्चों के लिए रिजर्व हो गई। सेम इसी टाइप से अगर हम बात करें एससी कैटेगरी में 15% RESERVATION एससी का कंफर्म है, ठीक है, चाहे वो स्टेट है चाहे वो अदर स्टेट है। लेकिन अब यहाँ पे टोटल सीट है 33, तो उसकी 5 सीट निकल के आएंगी एससी में अदर स्टेट के बच्चों की। और वो किस स्टेट की हैं उसमें भी हम लोग डिवाइड करते हैं कि हम नहीं, मतलब जो sainik school सोसाइटी है वो डिवाइड करेगा कि आ, वो जो बच्चा है अदर स्टेट में वो उत्तर प्रदेश का लिया जाएगा, राजस्थान का होगा या हरियाणा का होगा, किसी एग्जैक्ट प्लेस के लिए, लाइक जैसे बिहार के लिए, तो बिहार में अदर स्टेट में जो काउंटें होंगी वो 5 सीटें होंगी अदर स्टेट के लिए, तो वो लेकिन वो भी रिजर्व रहता है कि वो किस स्टेट के बच्चे को सीट देनी है, ठीक है। एसटी की बात करें तो साढ़े सात परसेंट थर्टी थ्री का 2 सीट निकल के आती हैं। बात करते हैं हम ओबीसी एनसीएल के लिए, साढ़े सत सॉरी ट्वेंटी सेवन परसेंट RESERVATION होता है, तो सिक्सटी सेवन का ट्वेंटी सेवन परसेंट अठारह सीट होम स्टेट में ओबीसी जो नॉन क्रीमिनल लेयर में आते हैं, इस वाली कैटेगरी में जो बच्चे आते हैं उनकी अठारह वैकेंसी फिल होती हैं और ट्वेंटी सेवन परसेंट सेम RESERVATION रहेगा। अदर स्टेट है थर्टी थ्री सीट हैं, टोटल नाइन सीट निकल के आती हैं यहाँ पे। जो अब बैलेंस सीट बची टोटल थी सिक्सटी सेवन, उसमें से दस सीटें तो निकाल दो एससी की, पाँच सीटें एसटी की और अठारह ओबीसी की। तो अभी हमारे पास जो सीटें बची हैं वो बची हैं thirty four, same as it is thirty three seat थी टोटल अदर स्टेट के लिए, पाँच एससी की सीटें निकाल दीजिए, दो एसटी की और नाइन सीट निकाल दीजिए ओबीसी की। तो टोटल बैलेंस सीट जो बची वो अभी बची हैं सत्रह। आगे देखिए, देखिए एससी कवर कर दिया, एसटी ओबीसी। बैलेंस शीट पे अब हम लोग देखेंगे। बैलेंस शीट यहाँ होम स्टेट में बची है थर्टी फोर और अदर स्टेट में है सेवनटीन। अब जो डिफेंस कैटेगरी का RESERVATION है वो ट्वेंटी फाइव परसेंट फिक्स है कि ट्वेंटी फाइव परसेंट सीटें स्टेट के आ, स्टेट के जो डिफेंस पर्सन होंगे उनके बच्चों के लिए रिजर्व हैं। तो थर्टी फोर जो बचे थी सीटें लेफ्ट, उनका ट्वेंटी फाइव परसेंट अप्रोक्सीमेटली निकल के आएगा नाइन।
तो नाइन सीटें जो फिक्स हो गई वो डिफेंस पर्सन के लिए हो गई। उसी तरीके से यहाँ पे बैलेंस सीट हैं सेवनटीन डिफेंस, अदर स्टेट का डिफेंस बच्चा अगर होता है तो उसकी सत्रह सीटों का ट्वेंटी फाइव परसेंट चार सीट निकल के आती हैं। अब बात करें जर्नल की, तो सबसे ज़्यादा जर्नल में रहेंगी सीटें, जो भी सीटें बचेंगी टोटल थर्टी फोर थी, नाइन सीटें डिफेंस कैटेगरी की निकाल करके ट्वेंटी फाइव सीट्स जो रह गई वो जनरल कैटेगरी की रह गई। और यहाँ पर तेरह सीट अदर स्टेट में जो जनरल में बच्चे काउंट होंगे उनकी तेरह सीटें हो गई। तो टोटल इनको प्लस करेंगे थर्टी फोर और ऊपर वाली ये सारी सीटें इसको मिलाकर के टोटल सिक्सटी सेवन सीट यहाँ आ जाएंगी और थर्टी थ्री सीट्स यहाँ आ जाएंगी, टोटल हंड्रेड सीट के इक्वल हो गया है। ठीक है, यही सारी चीज़ें हैं। लाइक जैसे एससी है, लिस्ट ए में दस सीटें हो गई और लिस्ट बी में पाँच हो गई। एसटी के लिए टोटल सेवन सीट है, जिनमें से स्टेट की सीटें हो गई पाँच और अदर स्टेट की हो गई दो। ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर में ट्वेंटी सेवन सीट्स हो गई आपकी टोटल, जिनमें से अठारह हैं होम स्टेट की और अदर स्टेट की हैं नाइन सीटें। डिफेंस कैटेगरी की बातें करें तो टोटल तेरह सीटें होती हैं, जिनमें से होम स्टेट की सीट है नाइन और अदर स्टेट की सीट है चार। जनरल कैटेगरी की टोटल थर्टी एट सीट्स होती हैं, जिनमें से होम स्टेट की ट्वेंटी फाइव और अदर स्टेट की तेरह। तो टोटल ये हंड्रेड सीट का डिवाइडेशन इस टाइप से होता है। ठीक है, इसके बाद जो हमारी वीडियो आएगी वो आएगी कि sainik school sainik school में जो सीटों की वैकेंसीज है वो किस टाइप से हैं, कि किस स्कूल में कितनी वैकेंसी हैं। तो नेक्स्ट वीडियो हमारी देखना ना भूलें। इसमें हम लोगों ने आपको अच्छे से समझाया हुआ है RESERVATION की कैटेगरी कि किस टाइप से किस कैटेगरी का कितना RESERVATION है स्टेट के अंदर और अदर स्टेट के अंदर। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.